दोस्तो फिल्मी दुनिया में आपको ड्रामा सिर्फ बड़े परदे पर देखने को मिला है मगर असलियत में ड्रामा तो इंडस्ट्री में भी खूब देखने को मिलता है जैसे की टॉप स्टार्स के लव अफेयर्स या ब्रेक अप या पैच अप के कई किसे सुनने को बिलते हैं इन किसों में से कई कहानिय ऐसी भी होती हैं जो काफी कॉंट्रो वर्शियल होती हैं तो चलिए आज हम आपको ऐसी ही कुछ लव अफेर्स के बारे में बताएंगे पहले नमबर पर आते हैं हम सब के चहीते बच्चन साप और रेखा जी इन दोनों का अफेर अपने टाइम का काफी चर्चा में रहने वाला अफेर था ये दोनों अपनी मूवी दो अंजाने के सेट पर मिले थे और वहीं से उनके बीच नस्दी क्या बढ़ने लगी थी और उस समया मिताफ जी शादी शुदा थे इन दोनों ने मूवी सिलसिला के बाद अपने रास्ते अलग अलग कर लिये थे दूसरे नंबर पर आते हैं हमारे दर्मिंदर पाजी और हेमा मालनी इन दोनों की लव स्टोरी किसी हिंदी मूवी की कहानी से कम नहीं है ये दोनों तुम हसीन मैं जवान के मूवी सेट पर मिले और वहीं उन्हें दूसरे से प्यार हो बैठा जबकि धर्मजी पहले से ही प्रकाश कोर से शादी कर जुके थे और इनके दो बच्चे भी थे पीसरे नंबर पर हैं बोनी कपूर और श्री देवी इन दोनों का अफेयर अपने समय के बॉलिवुड का सबसे कॉन्ट्रोवर्शियल अफेयर था क्योंकि बोनी कपूर दो बच्चों के पिता और मोना कपूर के साथ हैपीली मेरिट थे मगर श्री देवी से मिलने के बाद वो बोनी कपूर की 13 साल लंबी शादी तूटने की वज़ा बन गई थी और सबसे कॉन्ट्रोवर्सी वाली बात ये हो गई जब श्री देवी बोनी कपूर के बच्चे के साथ साथ महीने प्रेगनेंट थी ये खबर बहुत ही तेजी से सब के बीच पैल गई थी इसके तुरंद बाद ही मोना और बोनी कपूर ने अपने अपने रास्ते अलग कर दिये थे